दोस्तों, दीपावली पूजा का मुहूर्त क्या है? हम अपने घर में माता लक्ष्मी भगवान गणेश की पूजा शुभ मुहूर्त में करते हैं, कार्तिक मास की अमावस्या तिथि पर, तभी हमें उसका शुभ फल प्राप्त होता है। और पूजा से पहले हमें दीप लगाने होते हैं, जो माता तुलसी के लिए दिए लगाते हैं या फिर यम का दिया लगाते हैं या फिर हम तेरह दीपों का दान करते हैं अलग अलग स्थानों पर, तो वो हम दीप कब लगाएं? पहले जाके मंदिर में दीप आदि लगा आए तब अपने घर में पूजा करें। और स्पेशली पूजा के बाद क्या-क्या ध्यान रखना है, इस दिन भोजन हमें क्या बनाना है और क्या-क्या चीजें हमें दान करनी है, बहुत सारी बातें दीपावली पूजा से संबंधित इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल होने वाली है, तो आप इन तक बने रहें, जिससे सभी जानकारी प्राप्त करके आप भी अपने घर में कुछ नियम अपनाकर माता लक्ष्मी को प्रसन्न कर पाएं। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी को दीपावली पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। आपके जीवन में माता लक्ष्मी और भगवान गणेश की कृपा, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा। कि दीपावली की पूजा हम कितनी बार करें और कब करें, पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है? तो देखिए, पहला मुहूर्त पांच बज के छत्तीस मिनट से लेकर छह बज के चौवन मिनट का शुभ मुहूर्त है। इस समय आप अपने घर में पूजा मंदिर में या फिर अलग से चौकी लगाकर आप माता लक्ष्मी, भगवान गणेश और अपने इष्ट देव की पूजा करें। अपने कुल देवी के नाम से दीप, पहला दीपक लगाकर आपको सभी दिए लगाने चाहिए। तो देखिए, बहुत सारे लोग पूछते हैं कि हम घी के दिए लगाएं कि तेल के दिए लगाएं। तो प्रकाश फैलाने के लिए जो हम अपने घर को रोशन करते हैं, कोने-कोने से लेकर बाथरूम से लेकर बालकनी, छत, हर कॉर्नर में हम दिया लगाते हैं, वो हमें तेल के दीपक लगाने चाहिए। लेकिन जो पहला दीपक आपको लगाना है वो आपका घी का दिया होना चाहिए। पहला दीपक हम कुल देवी के नाम से, इष्ट माता के नाम से या फिर हम माता लक्ष्मी के नाम से लगाते हैं, तो वो पहला दीपक आपको एक घी का बड़ा दीपक होना चाहिए और ये दीपक रात्रि भर जलते रहना चाहिए, ऐसी भी मान्यता है। इसे अखंड दीप के नाम से आप थोड़ा सा बड़ा दीवा लीजिएगा और उसमें घी डालकर एक अच्छी सी बत्ती लगाकर आप इसे प्रज्वलित करिएगा। ये दीपक आप अपने कुल देवी के नाम से या फिर जैसा मैंने बताया इष्ट देव देवताओं के नाम से लगाकर और फिर आप सभी दिए प्रज्वलित करें। पांच दिए माता लक्ष्मी के नाम से लगाने हैं जो कि घी के होंगे, बाकी आप अन्य देवी देवताओं के नाम से तेल के भी दिए लगा सकते हैं। दोनों ही दीपों से पूजा किया जाता है माता लक्ष्मी की, घी और तेल का।
अगली महत्वपूर्ण जानकारी कि जो पहले संध्या की पूजा है, आपने इसमें फटाफट से पूजा करके माता लक्ष्मी को भोग प्रसाद अर्पित करके नए बर्तन, नए सिक्के पूरे परिवार के साथ मिलकर हमें पूजा करना चाहिए। तो ये संध्या की पूजा है और उसके बाद आप बच्चों के साथ पटाखे वगैरह पूरे घर को रोशन करें, आप मंदिर में दीप लगाएं, तुलसी माता की पूजा करें, मुख्य दरवाजे पर दीप लगाएं, ये सभी कार्य करें। लेकिन जो निशीथ काल की पूजा है, रात्रि में अभिजीत मुहूर्त है, उस समय पूजा आपको जरूर करनी है। फिर से अब आप इसमें ना कहिएगा कि हम खाना खाए हैं क्या है, कुछ भी आप करें हैं, फिर भी आप अपने ऊपर गंगा जल का छींटा लगाकर और वहीं पर जहां पर अखंड दीप जल रहा है, यदि आपने नहीं भी जलाया है तो जलाकर दीप और माता लक्ष्मी के नाम से मंत्रों का जप अवश्य करिएगा। दोस्तों, इस दिन माता लक्ष्मी धरती का भ्रमण करने के लिए रात्रि में आती हैं और अमावस्या, कार्तिक मास की अमावस्या अपने आप में बहुत ही शुभ मानी जाती है माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए। तो ये मंत्रों का जप अवश्य आपको करना है। और जैसे कि पूजा आपने कर लिया, पूजा की वीडियो हमारे चैनल पर है, आप देख सकते हैं, लिंक भी हम पिन कर देंगे, नई वीडियो भी आपके लिए हम लाने का प्रयास करेंगे। अब दूसरी, आपको पता चल गया कि पहले पूजा करना है, फिर हमें दीप अन्य स्थानों पर और सभी का पूजन करना है। मुख्य दरवाजे पर भी पहले घर की पूजा करके फिर हम दरवाजे पर दीप लगाएंगे, यम का दीपक लगाएंगे, तुलसी में दीपक। अब दूसरी अहम बात कि हम इस दिन अपने घर में भोजन क्या बनाएं। तो आप इस दिन अपने घर में शुद्ध सात्विक भोजन बना सकते हैं। बहुत सारे लोग व्रत करने के लिए पूछ रहे थे कि दीदी हम व्रत करें कि ना करें, तो ये आपके ऊपर है, आप व्रत करना चाहते हैं तो करें, नहीं करना चाहते हैं तो कोई इसमें प्रतिबंध नहीं है कि आप व्रत ही करें। ठीक है, शुद्ध सात्विक मन से आपको पूजा पाठ आदि करना है। एक काम आपको बिल्कुल भी भूल कर नहीं करना है, पूजा के बाद आपने अपने घर को लॉक करके नहीं जाना है। जैसे बहुत सारे लोग मंदिर जाने लगते हैं दीपक लगाने के लिए, तो आप एक ही लोग जाएं। यदि पति पत्नी रहते हैं तो एक व्यक्ति जाएगा और एक व्यक्ति आएगा। अपने घर को पूजा के बाद तुरंत बंद नहीं करना है, वरना माता लक्ष्मी की कृपा आपको नहीं मिलेगी। दूसरी अहम बात कि इस दिन जिमीकंद भोजन की बात थी कि भोजन में क्या-क्या बनाएं, तो आपने भोजन में खीर बना लेनी है। आपने भोजन में जिमीकंद जिसे सूरन कहते हैं वो भी खाने की परंपरा है, मार्केट में बहुत आते हैं। कहते हैं जो लोग जिमीकंद नहीं बनाते हैं वो अगले जन्म में छछूंदर का जन्म होता है। तो इसलिए जिमीकंद की सब्जी, पकौड़े, भरता, कुछ भी जो भी आपसे बन पड़े, थोड़ा सा जिमीकंद आपको खाना होता है अमावस्या, कार्तिक मास की अमावस्या पर। और पूजा के बाद काजल बनाने की भी विधि है, तो काजल हम बनाते हैं पूजा के बाद, पहले पूजा कर लेते हैं और बाद में बनाते हैं। अब कई लोगों ने ये भी पूछा था कि काजल जो हम बनाएंगे वो जो दीप हमने अखंड दीप लगाया उससे बनाएंगे कि अलग से दीपक लगाकर? तो देखिए भाई, काजल अलग से बनाना है, यानी एक सरसों के तेल का दीपक आप बनाएंगे और एक रुई की बत्ती लेंगे। अगर आपके घर में कोई छोटा बच्चा वगैरह है, वैसे तो आजकल डॉक्टर मना करते हैं, लेकिन उसके अंदर थोड़ी सी अजवाइन लौंग डालकर बत्ती को अच्छे से बना लें और फिर हो सके तो एक बादाम भी डाल सकते हैं और उसे दीप प्रज्वलित कर लें और एक ढक्कन मिट्टी का ही बर्तन होता है तो वो आप लगा सकते हैं। तो आपने इस तरह से काजल बनाना है और रात्रि को ही काजल लगाना है। सोने से पहले जब आप सोएंगे तो आप इस दिन काजल लगाकर सोएंगे। जैसे कि जिमीकंद खाने की बात है, उसी तरह से काजल बनाने की भी बात है, तो इस तरह से आप बना सकते हैं। दूसरी अहम बात कि आपको अपने घर के, जैसे बहुत सारे लोग कहते हैं माता लक्ष्मी आएंगी तो अपने दरवाजों को खोल के सोते हैं, तो मुख्य दरवाजा बंद कर लीजिएगा, वरना रात्रि में चोर उचक्के भी आ जाते हैं। तो आपको सावधानियां भी रखनी है, ऐसा नहीं कि माता लक्ष्मी के लिए आप पूरा घर आपका बिगड़ जाए। नई लक्ष्मी नई जो झाड़ू लाएंगे उसका उपयोग हम सुबह सवेरे रात्रि में करेंगे। जैसे भोर में ब्रह्म मुहूर्त में जब आप उठेंगे तो पूरे घर को झाड़ कर साफ करके आपका अखंड दीप लगा रहेगा और करके अगर आपके यहाँ जो दरिद्रता भगाई जाती है वो भी भगाते हैं तो भी आप उस कर लीजिए, उसका नियम हमारे चैनल पर है, वो भी आप देख लीजिएगा। इस तरह से आपको लगाना है। अब बात आती है चौकी हमें कब उठानी है, तो दूसरे दिन हम चौकी नहीं उठाएंगे, उस दिन भी आपको सुबह सवेरे वहीं पर पूजा कर लेनी है। दोपहर के समय आपको चौकी उठानी है, क्योंकि अभी अमावस्या यानी एक नवंबर को भी आप चौकी पर पूजा कर लेंगे। एक नवंबर को दोपहर के बाद आप चौकी उठा सकते हैं, ठीक है। इस तरह से आपने अपने चौकी को और लक्ष्मी गणेश को अपने मंदिर में रख सकते हैं। और बहुत सारी बहनों ने कहा था कि हमारे मंदिर में जगह है, हम वहीं पर पूजा करने चाहते हैं, तो बिल्कुल आप वहां पर पूजा कर सकते हैं। और पुराने लक्ष्मी गणेश को अब हमें हटाना है। अमावस्या वाले दिन अलग से हम चौकी जब लगाते हैं तब पुराने लक्ष्मी गणेश मंदिर में ही रखे रहते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक साथ दो लक्ष्मी गणेश हम नहीं रख सकते हैं, बाकी अलग मंदिर में रखा है। यदि आप उसी दिन अपने पूजा मंदिर में ही कर रहे हैं तब पुराने लक्ष्मी गणेश आपको हटा लेने चाहिए। उसे हमें जल प्रवाह यानी विसर्जन करना है। विसर्जन करने की विधि मेरे वीडियो चैनल पर है, तो वो आप देख सकते हैं। अगली महत्वपूर्ण बात अमावस्या है। हर अमावस्या पितरों के नाम जानी जाती है, तो आपको इस दिन दिन में ही सुबह सवेरे से ही एक थाली भोजन अवश्य निकालना है। एक थाली भोजन पका हुआ या फिर कच्चा अनाज निकाल सकते हैं। पके में जो आपके रसोई में भोजन बना है, आप चाहें तो एक थाली में ले जाकर किसी जरूरतमंद को दे सकते हैं, किसी ब्राह्मण को, जो भी आपको मिल जाता है।
हलवा पूरी, पूरी सब्जी, कुछ मिठाई, जो भी आपसे बन पड़ता है आप उसे अवश्य निकालें। सूखा अनाज भी आप निकालना चाहते हैं तो भी दक्षिणा के साथ में सूखा अनाज निकाल सकते हैं। ये आपको नियम के अंतर्गत है, तो मैंने सोचा मैं आपको याद दिला दूं, वरना आप कहीं भूल ना जाए। अमावस्या की रात्रि में, जैसे कि कुछ बच्चों ने पूछा था पढ़ाई लिखाई करने के लिए, तो बिल्कुल आप पढ़ाई कर सकते हैं। आपने इस दिन अपने सभी जो आपको गाना आता है, आपको डांस आता है, आपको पढ़ाई करनी है, आपको कोई अपने मंत्र को जागृत करना है, वो भी आप इस रात्रि को कर सकते हैं। अमावस्या की रात्रि सभी चीजों को जागृत करने की रात्रि मानी जाती है, इसीलिए निशीथ काल की पूजा अपने आप में बहुत महत्व रखती है। तो आपने संध्या के समय अपने पूरे परिवार के साथ में, क्योंकि देखिए बच्चों को भूख भी लगी रहती है, पटाखे भी लगाने होते हैं, हमें अपने अलग-अलग स्थानों पर दीप भी लगाना होता है, तो उतने अच्छे तरीके से हम पूजा नहीं कर पाते हैं। तो हमने माता लक्ष्मी भगवान गणेश को पंचोपचार विधि से, षोडशोपचार विधि से, जैसा भी आप करना चाहते हैं पूजा कर लें, लेकिन रात्रि पूजा बहुत महत्वपूर्ण रखती है। जो कि आपको हम बात करें रात्रि निशीथ काल पूजा का शुभ मुहूर्त, रात्रि में ग्यारह बज के बयालीस मिनट से लेकर बारह बज के सत्ताईस मिनट का है। वैसे ये एकदम मुहूर्त है, लेकिन साढ़े ग्यारह से बारह बजे तक का हर दिन अपने आप में शुभ मुहूर्त होता है। इसे अभिजीत मुहूर्त के नाम से जाना जाता है, तब पर भी आप कर सकते हैं। इस दिन अपने बड़े बुजुर्गों का भी हमें आशीर्वाद लेना होता है।
तो चलते चलते।
ये भी जान लीजिए कि दीप कहाँ कहाँ पर लगाने हैं। बहुत सारी बहनों ने पूछा था, तो देखिए पूजा मंदिर में तो आपने दीप लगाया ही है, एक दीप अखंड अवश्य लगाना है और काजल के लिए अलग से दीप लगा के काजल बनाना है। और दूसरा, आपको अपनी छत पर दिए लगाने हैं, आपको अपने बालकनी के दोनों कॉर्नर पर दिए लगाने हैं, आपको अपने बाथरूम में एक दिया रखना है, आपको अपनी सीढ़ियों पर भी दीप रखना है, सीढ़ियों के नीचे जो छोटी सी जगह होती है वहां पर दिए लगाने हैं, अपने घर के चारों कोनों में दिए लगाने हैं। जो देव वृक्ष होते हैं जैसे कि तुलसी, आंवला, पीपल, बरगद की हम बात करें और केले का वृक्ष है, अगर आपको ये सहजता से मिल जाए तो आप अवश्य इन देव वृक्षों के पास कोई ना कोई के पास दीप अवश्य लगाएं। मंदिर में भी दिए लगाए जाते हैं तो मंदिर में भी आप हो सके तो दिए लगाएं, गौशाला में दिए लगा सकते हैं। कहने का अर्थ है कि आप अलग-अलग स्थानों पर भी दिए लगाकर अंधेरे में प्रकाश का दान कर सकते हैं। इन सब चीजों को करते हुए अपने घर में एकता, सौहार्द, प्रेम बनाए रखना है। किसी से हमें कलह कलेश, लड़ाई झगड़ा आदि नहीं करना है और किसी से कोई बहसबाजी भी नहीं करनी है। तो बस इस तरह से आपको दीपावली का पर्व मनाना है और अपने घर में अपने पूरे परिवार के साथ खुशियों के साथ बिताना है। आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि हमारी जानकारी आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर करें। आने वाले वीडियो के लिए सब्सक्राइब कर लें।